मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो, रामेश्वरम में, स्री रामनात स्वामी मंदीर हो, या फिर धनुष्कोडी, मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सागर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला। सागर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सव भाव छाया हुआ है, प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कण कण से जुड़े हुए है, राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है, हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे, तो इस एकत्व की अनुभूती होगी, और यही भाव सब जगह मिलेगा। इससे उत्कुष्ट, इससे अधीक, देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है। मेरे प्यारे देश वासियों, मुझे देश के कोने कोने में, अलग-अलग भाशों में, रामायन सुनने का अउसर मिला है। लेकिन विशेष कर, पिछले ग्यारा दिनों में, रामायन अलग-अलग भाशा में, अलग राज्यों से मुझे विशेष रुप से सुनने का मोका मिला। राम को परिभाशित करते हुए, रुश्यों ने कहा है, रमंते यश्मिन, इती रामह, अर्थात, जिसमें रम जाए, वही राम है। राम, लोक की इस्वृतियों में, परवसे लेकर परंपराओं में, सर्वत्र समाये हुए हुए हर्यूग में, लोगों ने राम को जीया है। हर्यूग में, लोगों ने अपने अपने शब्दों में, अपनी अपनी तरह से, राम को अभिव्यक्त किया है। और ये रामरस, जीवन प्रवा की तरह, निरंतर बहता रहता है। प्राचिन काल से, भारत के हर कोने के लोग, रामरस का आचमन करते रहे। राम कथा असीम है, और रामायान भी अनिंत है।